लोक कला संस्कृति थिएटर को लेकर विंध्य अक्सर सजग ही रहा है। इसके पीछे एक बहुत बड़ा इतिहास रहा है, लेकिन समय दर समय जब चीज़ों को बहुत बड़े लेवल पर लेके जाना था तब ये महसूस हुआ कि उस स्तर तक चीज़ें नहीं पहुंच पाई। लेकिन उसके बाद फिर प्रयास शुरू हुए, तमाम वो युवा थिएटर से जुड़े, लोक कलाओं से जुड़े और उनकी कोशिश और कवायद रही कि विंध्य में कुछ ऐसा किया जाए कि विंध्य की पहचान, यहाँ की संस्कृति, यहाँ की धरोहर की पहचान ऊपर तक पहुँचे, लोगों तक पहुँचे। और एक बहुत बड़ा प्रयास Chitrangan international film and theatre festival तीन सीज़न रीवा में हो चुके हैं और वो टीम है पूरी जो इस आयोजन को करते आई है। और ये सफल आयोजन और इसके पीछे बेजोड़ मेहनत जो रहती है, तमाम आर्टिस्ट को लाइन अप करना, लोगों को लेके आना, यहाँ पर थिएटर, फिल्मों का प्रेजेंटेशन, डिस्कशन और अपनी संस्कृति और विरासत को लोगों के बीच रखना, ये हमारे लिए बड़ी चुनौती होती है। हमारे साथ अंकित हैं। अंकित, तीन सीज़न आप लोग कर चुके हैं, एक सफल आयोजन रहा तीनों सीज़न, लेकिन चुनौतियां बहुत बड़ी रहीं। अब चौथे सीज़न की तैयारी है। पहले तो ये बताइए कि तीन सीज़न से क्या-क्या सीख ले ली?
पहले तो अ, हम लोगों ने तैयारी शुरू की थी फर्स्ट सीज़न में, कैसे करना है, कौन सा स्टेप होगा, किसको बुलाना है। देन धीरे धीरे फर्स्ट में जो अ, समस्याएं आई उसको हमने सेकंड में सॉल्व किया, सेकंड का थर्ड में, अब फोर्थ जो थर्ड में थी अब उसको हम फोर्थ में सॉल्व कर रहे हैं। चुनौतियां आती हैं पर उस पर विशेष रूप से ध्यान नहीं देते हैं क्योंकि करने में ज़्यादा फोकस्ड रहते हैं।
अंकित, इस बार क्या कुछ नया, क्योंकि तीन सीज़न तो देख लिए, फिल्मों के प्रेजेंटेशन हुए, ना, नाटक हुए, बहुत सारी चीज़ें हुई, इस बार क्या कुछ अलग मिलने वाला है इस फिल्म फेस्टिवल में?
अ, एक तो बुक फेयर हम लोग कर रहे हैं, लिटरेचर फेस्टिवल जो इस सीज़न का अ, नया स्वरूप है, अ, नई चीज़ हमने ऐड की है। और एक सेशन है, जितने भी एक्टर्स आ रहे हैं उनके साथ इंटरेक्शन का एक सेशन हमने रखा हुआ है। और लास्ट दिन हमने म्यूज़िक बैंड की परफॉर्मेंस रखी है कबीर कैफ़े की जी। और आर्ट एंड क्राफ्ट का मेला भी है और हैंड क्राफ्ट जितना भी है हमने कोशिश किया है कि उसका पूरा मेला लगे पूरे परिसर में।
अच्छा शुभम, ये बताइए, इस बार बैंड भी लेके आ रहे हैं आप लोग, थोड़ा सा नई चीज़ है देखिए, क्योंकि रीवा के लिए और विंध्य के लिए भी नई चीज़ है।
जी।
कैसे आइडिया आया कि इस बार बैंड भी बुलाया जाए? डिस्कशन तो हुआ है पहले सीज़न में भी, दूसरे में भी, तीसरे में भी।
एक्चुअली इस पूरे फेस्टिवल का एक आइडिया रहा है भैया कि फिल्म फेस्टिवल एक बार होता है, लगभग इस हमारे Madhya Pradesh की बात करें तो सिर्फ तीन जगह फिल्म फेस्टिवल हो रहा है, पर फिल्म, थिएटर, फोक म्यूज़िक कुल मिलाकर के कला का महाकुंभ हो जाए, ऐसे भारत में सिर्फ तीन या चार जगह हो रहे होते हैं, क्यों ना उनमें से रीवा एक हो जाए। और पिछले साल जैसे मैथिली ठाकुर आई थी तो लोगों ने बहुत कहा था कि इस तरह का एक ऐसा आयोजन म्यूज़िक के लिए भी होना चाहिए, क्योंकि थिएटर में तो सब कुछ समाहित है। भरत मुनि ने कहा है कि इसमें थिएटर में सब कुछ समाहित है, चाहे वो जादू ही क्यों ना हो, चाहे वो डांस हो, चाहे वो गाना हो, नाटक और अभिनय तो है ही। तो इसलिए म्यूज़िक इसका एक विशेष हिस्सा रहा है। और कई लोगों ने पिछले साल हमारी डिमांड भी की थी कि कबीर कैफ़े के गाने बहुत सुने हैं, करोड़ों में Views हैं, मन लाग्यो मेरा यार फ़कीरी में, मत कर माया का अभिमान, और जो एक उनका सूफीपना है गाने का, जो आध्यात्म भी जुड़ाव है और आज का यूथ उससे जुड़ पा रहा है, ऐसा अध्यात्म। तो इसलिए कबीर कैफ़े को बुलाना ज़रूरी था और लोगों ने बहुत इस पर दिलचस्पी निभाई थी। और जब से इस बात की हम लोगों ने बातें बताई हैं रीवा को कि अब कबीर कैफ़े भी आ रहा है चित्रांगन में, तो बहुत ज़्यादा माउथ पब्लिसिटी भी हो रही है। लोग बहुत खुश हैं, कह रहे हैं कि हम तीनों दिन फेस्टिवल में तो रहेंगे ही और साथ में उसके लिए हम और भी ज़्यादा उत्साहित हैं उसको सुनने के लिए।
एक ये पूरी टीम है। <clears throat> मुझे अंकित ने शुरुआत में बताया कि ये टीम वहाँ पर हनुमान जी पर केंद्रित एक हनुमान लीला करने वाली है। क्या प्रिपरेशन है और कैसा फॉर्मेट होगा, मज़ा आएगा लोगों को कि नहीं?
जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत मज़ा आने वाला है। अ, बहुत अच्छा ये एक्ट एक्ट है, हनुमान लीला इसका नाम है, जो कि हनुमान जी के अ, अ, बारे में जो उनकी कथाएँ हैं और जो उन्होंने रामायण में लीलाएँ की हैं, तो उसके बारे में है ये। तो मैं तो यही कहूँगा कि बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाली है और सब हमारे जो टीम मेंबर्स हैं बहुत अच्छे से तैयार हैं इसको करने के लिए, एक्साइटेड हैं।
भाई आप लोगों को तो पूरा विंध्य क्या पूरा देश देखेगा, तमाम सेलिब्रिटीज़ रहेंगे, तो कित कैसी प्रिपरेशन है और कब से ये प्रिपरेशन चल रही है?
ये प्रिपरेशन एटलीस्ट एक महीने से चल रही है दिसंबर दिसंबर से चल रही है। पहले हम लोग ने वर्कशॉप अटेंड की, देन उसके बाद धीरे धीरे प्रिपरेशन में आए। आ, इसके लिए एटलीस्ट हम लोग पर डे तीन घंटे तो देते ही देते हैं कि मतलब हमारा नाटक ही एक घंटे पचास मिनट का है, तो उसके लिए हम लोग को एटलीस्ट एटलीस्ट तीन घंटे तो देने ही पड़ते हैं। और मेहनत की बात है तो सब जिससे जितना हो पाता है सब उतना करते हैं, मतलब उससे ज़्यादा ही करने की कोशिश करते हैं। जैसे हमारी कॉस्ट्यूम हो गया, क्राफ्ट हो गया, बैक स्टेज हो गया, म्यूज़िक हो गई, जितना कुछ भी है तो हम सब लोग मिलकर काफ़ी हेल्प करते हैं। मतलब एज अ टीम वर्क काफ़ी अच्छा ही नाटक है ये, आप लोगों को देखने में भी बहुत मज़ा आएगा।
प्रिपरेशन बहुत तेज चल रही है। एक सवाल मेरा है, इसमें हनुमान जी कौन बनेगा? छुट्टी पे है हनुमान जी। अच्छा, तो मतलब और कोई किरदार? अच्छा, मैं एक सवाल ये जानना चाह रहा था अंकित कि जैसे मान लीजिए कभी होता है, जब मैं मीडिया में आया था तो स्टेज फेयर बहुत रहता था, कभी ऐसा हुआ और थोड़ा सा डायलॉग कुछ मिस हो गया तो उसको आप लोग कवर कैसे करते हैं फिर?
वो तो सर ऑन स्टेज हम लोग को खुद का मतलब जो हम लोग की कास्ट होती है, हम लोग उसको ऐसा मेंटेन कर लेते कि पता नहीं चलता। वो हमें पता होता है कि यहाँ पे डिस्टर्ब हुआ और सामने वाले पब्लिक को नहीं पता चल पाता है। <laughs> और दूसरी बात, जैसा कि नए नए एक्टर्स आते हैं बड़े बड़े टीवी के, जिनको हम देखते हैं, और सामने से जब उनको पता चल, हम लोग को पता चलता है उनकी कैसी लाइफस्टाइल है, जो अंकित दादा हमारे उनको लेके आते हैं, हम लोग को देखने के लिए मिलता है। रीवा के लिए बहुत बड़ी बात है जो बड़े लोग यहाँ पे आ पाते हैं।
एक बहुत बड़ी बात है। मैं अंकित को पर्सनली इतने सालों से जानता हूँ, किस तरह से मेहनत कर करके चीज़ों को यहाँ तक अंकित लेकर आए हैं, पूरी टीम लेकर आई है, क्योंकि टीम वर्क से ही सब कुछ होता है। फेस्टिवल को लेके क्या उत्साह है आप लोगों में, क्योंकि तीन सीज़न तो हम लोगों ने भी देखे, आपने भी देखे, इस बार आपको क्या लगता है फेस्टिवल किन ऊंचाइयों तक पहुंच सकता है?
हम लोग का प्रयास तो रहा है कि बहुत ही अच्छे लेवल तक जाए और हमारी संस्कृत से जुड़ा हुआ जो हम लोग एक एक्ट कर रहे हैं हनुमान लीला, तो लोगों तक ज़रूर पहुंचेगा। हम लोग बहुत मेहनत भी करते आ रहे हैं लगातार, तो उम्मीद यही है कि बहुत अच्छा ही कर पाएँगे।
तो पूरे प्रयास हैं कि इस बार बहुत सफल आयोजन होने वाला है। और और क्या कुछ मिलने वाला है विंध्य को, रीवा को इस फेस्टिवल के माध्यम से?
अ, इस बार तो अ, बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली हैं उनको। हालाँकि बहुत सारे लोगों को ये बहुत पसंद भी आता है हनुमान लीला, बहुत सालों से चल रहा है, बहुत सारे लोगों को देखते भी हैं इनको, तो बहुत अच्छा है और सब मेहनत भी बहुत अच्छे से कर रहे हैं।
मेहनत बराबर हो रही है कि नहीं?
जी हाँ, मेहनत बराबर हो रही है।
अभी एक महीने से कि दो तीन महीने से?
पिछले दिसंबर से हो रही है।
हाँ।
हाँ, दिसंबर, जनवरी फरवरी अभी चली रही मेहनत।
अच्छा, मतलब एक साल से मेहनत है। दिसंबर मतलब एक साल हो गया एक तरह से। हाँ, मतलब एक साल तो हो ही गया। अंकित, मैं ये जानना चाह रहा हूँ, इस बार एक कॉन्सेप्ट आपने बताया कि बुक फेयर के लिए आपने प्रयास किया है। अमूमन ये देखा गया कि बुक फेयर मतलब दिल्ली, भोपाल या फिर बड़े शहर। कैसे दिमाग में आया कि बुक फेयर करना चाहिए? क्या प्रिपरेशन है, कितना बड़ा होगा वो बुक फेयर? क्योंकि सीधे सीधे बहुत लोगों को ज़रूरत रहती है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी हमारे यहाँ भी बहुत सारे लोग हैं जिनको किताबें चाहिए।
अब एक्चुअली में क्या है भैया कि सबसे पहली जो प्रायोरिटी होती है वो होती है पढ़ना, और कहीं ना कहीं हम पढ़ने से बहुत वंचित हो रहे हैं। और ये भी एक तरीका होता है कि किताबें हम फ़ोन में पढ़ ले रहे हैं आजकल, पीडीएफ आया है और उस चक्कर में हम पढ़ भी नहीं पाते हैं, फ़ोन देखते देखते सो जाते हैं। तो ये मेरे, मैं लगातार कहता हूँ अपने क्लास में बच्चों को कि आप पढ़ना शुरू करो, पढ़ो पढ़ो। तो फिर ये आ, क्या देते हैं, अमेज़ोन से नहीं आ पाई है, मैंने ये किया है, ऑर्डर किया है। तो मेरे जहन में ये आया कि हम अगर तीन दिन तक बुक फेयर यहाँ पर राजकमल प्रकाशन, लोक भारती प्रकाशन, एक और प्रकाशन है, तीन प्रकाशन लेके आ रहे हैं। तो जब पूरे देश का साहित्य हमारे सामने होगा और हम शहर के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अभी किताबें चाहते हैं कि वो मेरे सामने रहे या हमें मिल सके, जो हम खरीद सकें, तो मुझे लगा कि इसको ज़रूर करना चाहिए और इस बार हम एक शुरुआत कर रहे हैं, अगले वर्ष हो सकता है हम इसको और बड़े लेवल पर करें।
एक बहुत बड़ा प्रयास है और सबसे बड़ी बात यह है कि इस प्रयास में तमाम वो लोग जुड़े हुए हैं और एक बहुत अच्छा नाटक, बहुत अच्छा डिस्कशन, तमाम वो फिल्में, बुक फेयर, सब कुछ देखने को मिलेगा। विंध्य उत्साहित है और तमाम वो लोग जो युवा जुड़ रहे हैं। और सबसे बड़ी बात कि इस तरह के प्रयासों में Vindhya टाइम्स की अपील है कि शहर का हर युवा जुड़े, तमाम शिक्षित, पढ़े लिखे और वो लोग भी जुड़े जिनका थिएटर में इंटरेस्ट है, फिल्म में इंटरेस्ट है, क्योंकि फिल्में कई बार इतना सशक्त माध्यम बन जाती हैं, थिएटर नाटक इतना सशक्त माध्यम बन जाता है कि इंसान के जीवन जीने की कला ही बदल जाती है। तो हम सबको जुड़ने की ज़रूरत है। और चित्रांगन फिल्म फेस्टिवल डेट क्या क्या है अंकित इस बार?
21, 22, 23 फरवरी, तीन दिन।
तीन दिन, एकदम टाइट शेड्यूल है, मतलब सुबह से लेकर शाम तक।
जी, सुबह 10 बजे हम शुरू कर देंगे, रात को 10 बजे तक।
सुबह 10 से रात 10 बजे तक 21, 22 और 23 फरवरी को रीवा के कृष्णा राज कपूर ऑडिटोरियम में फिल्म फेस्टिवल, इंटरनेशनल थिएटर का ये फेस्टिवल आयोजित होगा। तो मेरी अपील है कि आप सब इस फेस्टिवल में पहुंचें और इस टीम का भी उत्साहवर्धन करें जो इतनी मेहनत कर रही है। यहाँ तमाम इनके वर्कशॉप कंटिन्यू चलते रहते हैं और जो परफॉर्मेंस होने वाली है उसमें ज़रूर आप अपनी भागीदारी वहाँ उपस्थित होकर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।